थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो इफ यू आ न्यू तो दिस चैनल काइनल लाइक सब्सक्राइब एन हिट दे बेल आइकान फॉर लेटेट्स अपडेट्स थैंक्स एंड इंज्वाइए हलो सुडेंट्स हाव आ यू अज जसी डिसकस करांगे इतिहास दा पार्ठ नोवां कित्थे कदों अते किमें दे क्वेस्चन अंसर्स सब तो पहला क्वेस्चन है इतिहास काराने पार्थी इतिहास नू केड़े तेन कालां विच वंडिया है देखो इतिहास तो की पाव है इ जो समा बीत गया है उस दा करमवार अधियान ठीक शुरू कित्दा होया विचकार कित्दा पहुंचया खत्म कित्दा होई ओगल ठीक है ते होन ता को कित्दा चलदा रहा सो इसनू केंदे है बीते होई समेदा करमवार अधियान इतिहास ठीक इतिहास काराने की गिता कि इस प्राचीन काल मद काल ते आधुनिक काल सेकिंड कुष्चन पारत विच आधुनिक काल दा रंब कदो होया इस तो भी पहले एक कुष्चन बंदा है कि की पारत दा आधुनिक काल अलग है कि दुनिया या दुनिया दे होर देशां दे आधुनिक काल या उना दे दूजे काल अलग लगने क्यों सो देखो कई जगा ते जीवन बहुत देर बाद आया ते कई जगा थे लोकी पहला जाके बसर होन लग पे ते उन्य दा प्राचीन काल ओदो तो शुरू हो गया इसे तरह जिड़े देशा ने तरक्की जल्दी कर लई उन्य दा आदुनिक काल ओदो शुरू हो गया तो पारत दा आदनी के काल कोड़ों शुरू है जदो अठारवी सदी विच मुगल बादशा औरंग जेब दी मौत होगी तो उस तो बात क्यों है जेडियां देसी रियासता उना दियां शक्तियां दा उत्थान होगया उना ने मुगल शास का विरुद विदरो खड़ा कर देता तो आपस विच लड़न लगे इना विचो मुखसान मराठे, सिक, रुहेले, पठान अथे राजपूद तो ऐसे समय दुरान इंडिया विच एक गल होर पसार कर रही सी वो एसी के यूर्पेन कंट्री वेच उद्योगिक करांती जनम लाए चुकी सी होन उत्थों दे लोग अपनी अपनी कंपनिया बना के अपने देश्यां विच बनाए होए माल नू वेच चनली अलग अलग बस्तिया लब रे सी अलग अलग कलोनी जलबरे सी थी वो अपना समान वेच सकन ते अपने कार खानने आ लई कच्चा माल प्रापत करके अपने देश पेच सकन सो एहो जे कम लई इंडिया उनना नू सब तो वदिया लगया क्योंके इंडिया बहुत अमीर सी पर इंडिया दे लोग बहुत गरीब सी अग्रेज गो झाहने इंडिया देशी रीयास्ता दी स्पोर्ट करके सब तो पहला ता दिली दा शासन खतम किता ते फिर होली होली देसी रियास्ता नो यूना ने खतम कर दिता अगला क्वेश्चन हैदराबाद सुतंतर राजदी नी कदों अते किस ने रखी सी औरंग जेब दी मोत वाद मुगल राज कमजोर पैना शुरू हो गया ते बहुत सारिया रियास्ता इसदा फैदा उठाके अजाद हो गया 1724 इस वीचे सब तो पहला निजाम अलमल्क ने हैदराबाद सुतंतर राजदी नी रखी ते उस तो पिच्छों फिर कईया ने मुर्शिद कुली खान आते अली वर्दी खान ने बंगाल राज ने सतंतर किता 1749 वीचे सादत खान ने अवद नू एक सतंतर राज बनाया दखन वीच मैसूर सुतंतर राज दे सापना होई जिस दा शासक हैदर अली आते उस दा पुत्तर टिपो सुल्तान सी मराठ्या ने भी पेश्वेयां दिये गवाई हेट मुगला दे लाक्यां थे हमला कर देता अगला क्वेस्चन आधनिक काल दुरान पारत विच आईयां योर्पेन शक्तियां दे ना लिखो और जिदा के पहला दस्या है कि इस काल दे विच वपार करन ले योर्पेन देश इंडिया विच आ गए बार विच होली होली उनना ने अपनी शक्तियां मजबूत करनी शुरू करतीयां तो इस काल दू समझानी थोड़ा हो और पिछे जाना पर एगा योर्पेन देशां दा पारत नाल वपार प्राचीन काल तो चल रहा सी पर जदो पारत दी उपर ली सीमा दे नाल लग दे पच्छमी एशिया दे देश ते दखनी पूरवी योरप दे परदेश ते जदो तुर्का ने कबजा कर लया ते उनना ने पारत आन वाले सारे राब बंद कर दे जिननल योर्पेन देशां दा पारत नाल वपार खतम हो फिर योर्पेन देशां ने पारत पोंचनली समुंदरी रस्ते लबने शुरू करते तो सब तो पहला जिसने रस्ता लबया उस दा नाम सी वासको डिगामा जो के एक पूर्थ गाली कप्तान सी इस तो बार कई होर योर्पेन देशां दे लोक इस रस्ते पारत अंदर दाखल होने शुरू हो गये थे उनना दा पारत दे नाल वपार फिर शुरू हो गया पर इस समय दे वपारत प्राचीन समय दे वपार इच वड़ा परिवर्तन एई आया सी उद्योगिक करान थी दा होन उनना नू अपनियां फैक्टरियां विच बनाईयां हुईयां वस्ता लई मार्किट्स दी लोड सी बस्तियां दी लोड सी इस करके उनना नू इडिया सब्तो बदिया लगया इस वपारक उदेश दी प्राप्ती लई यूर्पीन शक्तियां जिदना पुर्टगाली डच फ्रांसी सी अते अंग्रेजाने वी पारत विच अपना अपना सामरा स्थापत करन दी कोशिश शुरू कर दिती नेक्स्ट क्दों आते किसने अवद राज नो स्तंतर कोशित कर दिता एजवे के पहला दस्या गया है कि 1744 इस वीच सबतों पहला निजामल मुल्क ने हैदराबाद स्तंतर राज दी नहीं रखती फिर उना दी देखा देखी मुर्शिद कुली खां अली वर्दी खां ने वेच साड़ी के में सहायता कर दिया हैं जी पाशा विच बहुत सारियां पुस्ट का चापियां गयां सन जिनादा अदियान करनाल सानू साहित कला विग्यान इतिहास अते संगीत आद खेतरा विच कीती तरक्की बारे जानकारी मिल दी है नेक्स्ट इतिहासिक इमारतां बारे संखेप जानकारी लिखो इतिहासिक इमारतां भी सी जिनादों सानू आदिनिक काल दे इतिहास बारे काफी जानकारी मिल दी है कई आदनिक काल दियां इतिहासिक इमारतां असी आज भी देख से दियां जिदां इंडिया गेट, केंदरी सकत्रेथ, राष्टरपती पवन, संसद पवन, बिरला हाउसाद ए सारे सानू पारदी पवन उसारी कला दे वक वक पहलुआ बारे जानकारी दें देहन जितो पता चलता है के इंडिया ने पवन उसारी दी कला दे वेचे किन्नी वदिया तरक्की कर ली सी, उत्थों दे कारी गर किन्ने कुशल सन सो एह सारी जानकारी सानू इतिहासिक मारता नो देख के प्रापत हुन दी है नेक्स्ट अखवारां मैगजीन अते रसाले इतिहास लिखन लई के में सहाए कहुन देहन आदनिक काल दे शुरुआत वेचे छापे खाने दी खोज हो चुकी सी जिदनल उस समय पुस्त का अते सरकारी दस्तावे जाम वांग वक्ष वक्ष पशावां विचे छापे गे अखवारां मैगजीन अते रसाले आद तोवी सानु पारत दे आद निकाल बारे जानकारी प्रापत हुन दी है ओना वीचो कुजक वार्ज में दे ट्रिब्यून दे टाइम्स ओफ इंडिया आद अज वी छापे जान दे हन नाइन्थ सरकारी दस्तावेजां ते नोट लिखो हुन देखो जोदों भी किसे भी चीज़ा संचालन करना हुए ता उस दा हर हिसाब किताब हादे उस दी हर गती विदीदा रिकार्ड सानू लिखती रूपेच रखना पेंदा है सानू रखना पेंदा किने पैसे खर्च होए किने आए सानू रखना पेंदा उस नू किने रिते ऐस वक्ते नू किने रिते केड़ा पैसा किते खर्च होए आठी आकम करन ली केड़ी प्लाइनिंग किती गई ते ओ क्यों किती गई ते किमें किती गई ते के हो जे बंदे और इच इन्वाल सी हर चीज रिटन विच करनी पेंदी है तो एहो जेहे ही सरकारी दस्तावे सानू आधनिक काल दे पारत विच वी प्रापत हों दे हन जिस्थो अनू पारत चलदा है वक वक पारती ताकतां आधे विदेशी ताकतां दे आपसी वेवहार दा आधे जो दो अंग्रिज़ा ने कबजा किता तो ओहो पारत दे लोकानल के हो जा वेवहार करदे सी के हो जा ओना देनल आर्थिक शोष्चन करदे सी ठीक ओधी सारी जानकरी सानु इना सरकारी दस्तावेजा विच प्रापत होंदी है इना क्वेश्चन जे आंसर सा एक एक या दो दो लाईना देने पर इना नो इनी डिटेल विच इसकर के दसे है ताकि तानु कोई भी आंसर याद करन दी लोड़ना पवे अठारमी सदी वेचे पारत वेच मराठे, सिख, रोहेले, पठान अते राजपूत आद नविया शक्तियां दा उबार होया होनँ हैटली के वाक्षा गलत दा चिंद लगाना है पहला, अठार्वी सदी वेचे पार्ती समाज जोच बहुत सारियां समाजिक बुराईयां परचल लत्सन सही सेकंड, पच्छमी सिख्याते साहे दे नालंग पच्छमी विचारा ने भी पार्तियानू जागरित किता होना होया किसी के अंग्रेज जो दो आए छापे खाने दी भी खोज होगी अंग्रेजान दे संपरकिच आन करके इत्थों दे पार्तियान ने भी ओना दा साहित पढ़ना शुरू किता ते उना दे अंदर भी बराबरता पाईचारे इक्वालिटी दे जेड़े कॉंसेप्ट सी उना नोई समझाने शुरू होगे उना नोई पता चल गया के देश तरक्की किदा करदा है उना नोई पता चल गया के आर्थिक शोशन किनू किया जन्दा है ठीक ओ इना सारे विचारां तो प्रेरित होके ही उना ने अंग्रेजान दे खिलाफ अजादी दी लड़ाई दी मोहिम शुरू कर दिती ते अखीर 15 अगस्त 1947 नो पारत अंग्रेज़ा हतों अजाद करवाया सो दूज़ा बिल्कूल ठीक है के पच्छमी विचारा ने भी पार्तिया नो जागरेच किता थर्ड, अठारवी सदी विच पारत विच मुगला दा सामराज बहुत शक्ती शाली सी गलत सो एसी लेसन उमीदत अनो जरू समझ आ गया होगा मिल दे हां अगली विडियो बिच